हेलो दोस्तों, आज के microsoft excel की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं sumifs function को। तो समझते हैं sumif function हमें कब यूज़ करना होता है। मान के चलते हमने जो यहाँ पे एक डेटाबेस बनाया है और आपको यहाँ पे दो कंडीशन उसने दे दी है आपके बॉस ने कि आपको केवल उसी का ही डेटा ऐड करना है जो प्रोडक्ट नेम माउस होना चाहिए और उसकी कंपनी इंटेक्स हो तो ही उसका डेटा ऐड करें। तब ऐसी सिचुएशन पे जब एक से ज़्यादा कंडीशन होती हैं तब आप लोग sumif function लगा के सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए अब इसे हम लोग फॉर्मूला लगा कर सीखते हैं। तो सबसे पहले आपको इक्वल लगाना है, sumifs लिखना है। अब आपको सबसे पहले सम रेंज पास करनी होगी, यानी कि जो भी डेटा आपको ऐड करके लाना है। तो हमने यहाँ पे अमाउंट वाले कॉलम को सबसे पहले सेलेक्ट कर लिया, फिर कॉमा लगा दिया। अब आपको सबसे पहला जो क्राइटेरिया है वो है आइटम नेम। तो अब हम यहाँ से आइटम नेम वाले कॉलम को सेलेक्ट करेंगे। आइटम नेम के कॉलम को सेलेक्ट करने के बाद आपको कॉमा लगाना है। अब आपको बताना है जो आइटम नेम वाला जो कॉलम है उसमें से आपको किसका डेटा ऐड करना है। तो अब आप लोग यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा लगा के माउस लिख भी सकते हैं, या अगर आपने पहले से ही माउस अलग लिख रखा है तो केवल आपको उसकी सेल को सेलेक्ट करना है। जैसे अब हमने यहाँ पे माउस पहले से लिखा है तो हमने केवल इसकी सेल को सेलेक्ट कर लिया। अब हम कॉमा लगा देते हैं। अब हमें दूसरा क्राइटेरिया रेंज पास करना है। जो हमारा दूसरा क्राइटेरिया है वो है कंपनी नेम। तो अब हम यहाँ से सबसे पहले कंपनी नेम वाले कॉलम को सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद कॉमा लगाएंगे। अब किस कंपनी का डेटा ऐड करना है, तो अब हमने बताया मुझे इंटेक्स कंपनी का डेटा को ऐड करना है, तो हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। अब हम ब्रैकेट ऑफ करेंगे और एंटर कर देंगे। अब देखिए जो प्रोडक्ट हमारे माउस है और जिनकी कंपनी हमारी इंटेक्स है केवल उसी का ही डेटा ऐड होकर आया है। जैसे कि आप देख सकते हैं एक हमारा माउस ये है, एक हमारा माउस यहाँ पे ये भी है, लेकिन ये डेल कंपनी का है तो इसलिए इसका डेटा ऐड नहीं हुआ है। एक हमारा माउस ये है तो इसका डेटा ऐड हो गया, यानी कि 250 और प्लस 150 यानी कि 400 हो गया। अब दोस्तों अगर हम यहाँ पे किसी का डेटा चेंज करते हैं, क्योंकि हमने ये वाली सेल को सिलेक्ट किया था तो यहाँ पे डेटा चेंज हो जाएगा। तो अब हम चेंज करके देखते हैं। अब हमने माउस की जगह कीबोर्ड लिखा, यहाँ से एंटर किया। अभी देखिए यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट ऐसा नहीं है कीबोर्ड का जिसकी कंपनी इंटेक्स हो। अब हम यहाँ से कंपनी नेम को चेंज करते हैं। हमने लिख दिया हमारा एक प्रोडॉट के कीबोर्ड है, तो अब हम जैसे एंटर करेंगे तो देखिए डेटा यहाँ पे इसने बता दिया कि कीबोर्ड जो कंपनी प्रोडॉट के हैं उनका डेटा आ रहा है 2400। तो दोस्तों ये था आपका sumifs function. इसकी पिछली वीडियो में हमने आपको सिखाया था sumif function को। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका आपको लिंक मिल जाएगा, या एंड स्क्रीन पे आपको sumif के वीडियो दिखाई दे रही होगी तो वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में भी शेयर की, कीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.